हेलो फ्रेंट्स मैं रुपेश्क मरमिस्रा अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ देखिए आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कॉमर्स के जितने भी छातर हैं उनका एक सब्सिडियरी सब्जेक्ट आपका होता है इसका मैं आपको यहां से 100 अब्जेक्टिव क्वेश्चन बताऊंगा विथ आंसर जो यहां पर सारा कुछ दिया हुआ है वैसे आंसर उसको मैं बहुत डिटेल में चर्चा करने वाला हूँ और यह 100 कुष्चन जो है यह एक्जाम के द्रिष्टी कौन से काफी महतोपुण रहने वाला है तो आपको वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना है क्योंकि यहां से आपको बहुत डिटेल में हम लोग 100 कुष्चन को कंप्लेट करेंगे टोटल आपको 4 साल का कुष्चन कंप्रीट करना है अपने सबसे जदा जरूरी है 4 साल का कुष्चन पेपर कुष्चन बैंक से उसके बाद आपको एक्स्ट्रा जो कुछ पढ़ना है वो गेस पेपर के साहता से आप पढ़ सकते हों वो आपके अपने एक्षा पे निर्भर करता है लेकि जितना मैं बता रहा हूँ उसको जरूर फॉलो कीजी साथ में एक्जाम में आपको कैसे कॉपी लिखना है और आंसर कैसे बनाना अगर आंसर नहीं भी पता है तो इससे related मैंने वीडियो अप्लोड किया जाके देखिए आपको एक्जाम में वो भी हल्प करेगा तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पे जो लोग नहीं है सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आपको इस तरह का content और university का update notification समय समय पर मिलता रहे एक और बाद टेलिग्राम चैनल का link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जोइन कर लिजे वहाँ पे आपको university का हर एक update notes material का PDF सब कुछ मिल जाएगा आईए बात करते हैं B.com part 2 के लिए कुछ important question पर bank दर वहदर है जिस पर भारतिये reserve bank रिन प्रदान करता है सबसे पहला question है इसका option हो जाएगा है B. website bank इसको हम लोग बोलते है commercial bank इंग्लिस में तो right option will be option B second देखिए जब मुद्रा की आपूर्ती बढ़ती है मुद्रा की आपूर्ती बढ़ती है और मुद्रा की मांग घटती है वहाँ क्या होगा वहाँ ब्याज के दर में क्या हो जाएगा कमी हो जाएगा ब्याज के दर में कमी ठीक है जी हमें अपने बचत बैंकों को रखनी चाहिए क्योंकि बैंकों में रखने चाहिए बचत क्योंकि यह सुरक्षित है ब्याज कमाता है और किसी भी समय वापस लिय आजा सकता है इसलिए बच्चत बेंकों में रखना चाहिए उपरोक्त सभी वाला option इसका सही होगा देखिए एक बात याद रखेगा अगर आपको आंसर नहीं भी पता है न तो all of the above अगर कहीं पर option में है तो उसको ही ओए हमार में रंग दीजिएगा कॉमर्स वाले छात्रों का कमेंट आ रहा था कि हमारा content आप नहीं upload करते हैं तो मेरे पास जैसे यह सब्जेक्ट का आया monetary financial INST का तो मैंने सोचा कि चलो कॉमर्स का यह content upload कर दिया जाए वैसे मैंने honors का आपका जो accountancy honors है जैसे corporate accounting and business regulatory framework करके उसका guess question मैंने channel पर upload कर दिया है चाहो तो जाके आप देख सकते हो वीडियो में चेक करोगे आज से लगभग महिने भर पहले upload हो चुका है बात आता है अब subsidiary और language paper का तो धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा फिलाल हम लोग चौथा question देखते हैं बैंक किनके सहारे रीन नहीं देता है lottery ticket तो option इसका C होगा बहुत ज़्यदा दिमाग नहीं लगाना है जितना question बता रहा हूँ direct उसको पढ़िए याद कीजिए एक बार में नहीं समझ आता है दुबारा वीडियो देखिए करता है इसका mark कि इसमें आप कितना अच्छा प्रदर्शन कर रहे हूँ लेकिन subsidiary को भी उतनी ही वर्यता देना है ये नहीं कि इस paper में आप प्रमोट हो जाओ प्रमोट हो जाओगे तो फिर बड़ा लफरा लग जाएगा भारत में अधिक्तम साखाओं वाला बैंक कौन सा है तो ये है भारतीय स्ट्रीट बैंक और भारतीय स्ट्रीट बैंक का स्थापना कब हुआ था वीडियो के comment box में आके आप बताओगे ATM का password में रखना चाहिए automated tailor machine का password में रखना चाहिए memory याद रखना option क्या हो जाएगा c नामीत किया जा सकता है तो उपरोगत सभी आबरती जमा बचत बैंक खाता और सावधी जमा सावधी बैंक में बचत खाता खुलने के लिए नियूंतम आयू कितना है उपरोगत में से कोई नहीं option इसका D हो जाएगा नियूंतम आयू कोई नहीं KYC KYC का full form होता है know your customer इसका मतलब होता है अपने ग्राहक को जाने हिंदी में बोला जाता है और इंगलिस में क्या बोलते है इसको no your customer customer अपने ग्राहक को जाने बैंक रीन प्रदान नहीं करता है सराब और जुआ के लिए अब इसके लिए भी रीन अगर प्रदान किया जाए तब तो क्या हो जाएगा नहीं हो जाएगा यह तो आप लोग भी जानते हो सराब और जुआ के लिए कभी रीन प्रदान नहीं क्या जाते है फसल शिक्षा और घर के लिए बैंक रीन प्रदान करता है पूछ रहा है नहीं करता है तो सराब और जुआ तब सभी जितने भी कहने का मतलब शराब पीने वाले और जुआ खेलने वाले हैं वो लोग अलाम से रिन लेके बैठ जाएंगी बैंक का तो उनको रिंक परदान नहीं करता है बैंक रिनो का समय पर पुनल भुगतान का परिनाम क्या होगा अच्छी प्रतिस्था कोई तनाब नहीं समझ रहे हैं भविस्मा असानी से रिन की उपलवता उपरोग सभी बोलते हैं कि इमेज आपका बन जाएगा तो इसलिए चार हो अप्सन होगा प्रतिस्था भी बना हुआ रह नहीं तो फिर बाद में प्रॉबलम होता है किसी को एक बार अप्ठा होगे बार बार अर्थ हो रिना रिन के चूक करता का अर्थ होता है रिन के किस्ते का भुगतान नहीं करना तो आप्शन नमर क्या हो जाएगा ए जीवन बीमा का अर्थ क्या है ये है मानव का मीमा मानव का बीमा option इसका ए होगा सामानी बीमा किसे संबंदित है चोरी, आग और सेंदमारी उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका option E या S का अर्थ क्या होता है यह होता है पूर्व या दक्षिन छेत्र ठीक है मुद्रा नोटो पर लिखने के लिए कौन सा निशिद्ध है तो वो है धार्मिक संदेश राजनितिक संदेश और व्यक्तिगत संदेश देखो यहाँ पर भी उपरोक्त सभी वाला option सही होगा कहने का मतलब है maximum जगा पर सही होता है उपरोक्त सभी वाला ही पैन को पैन कार्ड को ठीक है करेंसी नोट किसके द्वारा किया जारी किया जाता है तो RBI जिसको मैं लोग बोलते हैं Reserve Bank of India मतलब भारतिय रिजर्व बैंक रिजर्व बैंक इसका मुख्याले कहां पर है मुंबई में बैंक ब्याज का भुगतान करते हैं जमा व्यपार समवाद दाता का अर्थ है उपरोक्त में से कोई नहीं Option D एक बार किया गया नामांकन बदला नहीं जा सकता है तो Option क्या हो जाएगा इसका C TDS का अर्थ क्या होता है Tax Deducted at Source स्रोत पर कर कट आर्थी TDS का मतलब होता है Tax Deducted Deducted at Source Source मतलब होता है स्रोत Deduction मतलब होता है कटावती और Tax मतलब होता है कर तो इसी का हिंदी मतलब हुआ स्रोत पर कर कटावती Bank Draft के द्वारा जारी किया जाता है उपरोक्त सभी छेत्रिये ग्रामीन बैंक निजी छेत्र के बैंक मतलब प्राइबेट वाला बात कर रहा है और सार्वजनिक Option C स्वयम सहायता समू में सामिल है इसका आप मुझे comment box में आके answer बताओगे क्योंकि यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है आप commerce के छातर हो तो आपको पता रहना चाहिए मेरा अगर commerce stream रहता है तो मैं बता देता आपको यहाँ पर खाली है तो यह आप बताओगे चिक का भुकतान रोका जा सकता है चिक को लिखने वाला इनके द्वारा Option C इसका हो जाएगा आवरती जमा में Option D हो जाएगा उपरोच सभी यह चीज आप लोग डेली लेफ में फील करते हूँ जब आप बैंक पे जाते होगे यह सब चीज गौर करो और यहीं चीज आपका इस subject में objective में पूछा जा रहा है थियोरी तो होता नहीं है चार में से कोई एक बिकल्प सही होगा जो टिक करके आओगे अगर एक किसी का सही है एक को मान लो आप ऐसे रंग के आओगे तो सही होगा तो उसका full mark मिलेगा थियोरी में examiner के mood पर निर्भर करता है यह copy computerize जाच होता है computer पे तो इसमें जितना सही solve करोगे उतना mark मिलेगा ठीक है जी बचात बैंक जमा पर ब्याज का भुगतान किया जाता है तो यह हो जाएगा त्रे माशिक option इसका क्या हो जाएगा त्रे माशिक option B अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो आप लोग में से जितने भी लोग नए viewers है चाहे वो किसी भी stream के हो science, commerce, arts के चैनल से जूर जाएगे टेलिग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जोएन कर लीजिए सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को तो हर एक update और notification आपको समय पे मिलेगा और part 3 का तयारी भी आप इस चैनल से कर सकते हो कटी फटी नोट बैंक में बदल लिया जा सकता है इसको फेकना नहीं है ठीक है, बैंक में बदला जाता है counter पर जाली नोट मिलने पर बैंक नोट को जब्द कर एक रशीद जारी करें option D साबधी जमा कर सकते हैं option B होगा परिपक्वता के बाद ही मतलब maturity परिपक्वता मतलब क्या होता है maturity यदि locker के किराय का भुगतान नहीं किया जाता है तो बैंक कर सकता है उपरोगत सभी रूपे debit card क्या है ये सभी ATM और POS पर स्विकृत घरेलू debit card और भारती राष्टे भुगतान निगम द्वारा तयार तो option इसका क्या हो जाएगा D प्रत्यक्षलाब अंतर्ण क्या है बैंक के माध्यम से प्रेशन आधार सीडिंग का आर्थ क्या होता है आधार सीडिंग का आर्थ होता है आधार को बैंक कहते से जोरना इसका option क्या हो जाएगा आधार को बैंक खाते से जोरना मुझे जहां तक लग रहा है इस question में कुछ error है इसका answer हो जाना चाहिए हाँ आधार का बैंक खाते से जोरना ही होना चाहिए क्योंकि आधार सीटिंग बोलते हैं किस प्रकार की जमा रासी पर अधिक ब्याजदर पर प्राप्त होती है तो सावधी खाता चेक की वाइदेदा अधि क्या है जारी होने के तारिक से तीन महिने क्या अनपड व्यक्ति को डेविट कार्ट जारी किया जा सकता है 41 कारेट उप्सन C होगा विटिय प्रनाली 42 का देखिए कौन भारतिय विट प्रनाली में नियामक संस्था नहीं है तो उप्सन इसका D होगा IRDA भारतिय विटिय प्रनाली की रानी माना जाता है RBI को Reserve Bank of India को अब राजा कौन है यह आप लोग बताओ राश्ट्री आवास बैंक की फूर्ण स्वामित वाली साहयक कंपनी कौन सी है RBI विटिय संस्थानों को D हो जाए वो प्रोक्त में से कोई भी भारत का सबसे पहला विटिय संस्थान कौन सा है IFCI IDBI IKS थापना कब हुई थी तो यह हुआ था आपका 1964 में सभी विटिय संस्थानों में की गति वीदियो के समन व्याई पूरक और एकिकरित करने के लिए सिर्थ संस्थान है से भी Stock Exchange Board of India ठीक है जी निम्लिकित में से कौन वानी जीक बैंक्तू की संपत्ती नहीं है चालू जमा खाता Current के बारे में बोल रहा है Current एक कॉंट निम्लिकित में से कौन सा सन्यूजन सही है तो C हो जाएगा R, R, B, Chris With यह क्याबन का Right Option D होगा Chits और Sahukar देखिए यह पहला सेट है आपका इसी तरह दूसरा सेट आएगा Second सेट और Third सेट आएगा तो आपका चार साल का लगबग कोश्चन कंप्लीट हो जाएगा 400 कोश्चन हुआ चार साल का 20 से आपका objective टैप कोश्चन एक्जामें पूछा जा रहा है उससे जएदा कुछ एक्ष्टा नहीं पढ़ना है अगर आपके पास समय है तो पढ़ सकते हैं लेकिन मुझे लगता है कि उसी से 70% कोश्चन रिपीट होगा बैंक विनियमन अधिनियम किस वर्ष पारिद किया गया तो तो 1949 राष्ट्रिये क्रिसी और ग्रामिन विकास बैंक की स्थापना कभ हुई तो जुलाई 1982 चौबन का राष्ट ऑप्शन सी होगा नावार्ड पचपन का हो जाएगा ए मुंबई भारती रिजर बैंक का परधान कारिया ले भारत में अनसुचित बैंक का अर्थ क्या है भारती रिजर बैंक अधिनियम 1934 की दूसरे अनसुचित में सामिल डी भारत का सबसे बड़ा वानिजीक बैंक है SBI स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सबसे बड़ा कमरसियल बैंक है और द्योगीक सुरक्षा बाजार की स्रेनिया है ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा भी दो भारत की विनिमय दर प्रनाली क्या है तो ये है आपका प्रबंदित प्रवा एक्सक्यूज मी लंबे समय में डी हो जागा उपरोक्त सभी विनिमय दर नियधारित की जाती है विदेशी मुद्रा बाजार में एक मुद्रा का दूसरी मुद्रा के लिए ततकाल विनिमय है स्पॉर्ट लेन देन एक महिने में यूरो बैंक जमा के लिए डॉलर बैंक जमा का आधान प्रदान करने के समझाता क्या है फॉर्वाड लेन देन 78 का रैट ओप्शन A होगा RBI अधिनियम 1934 कौनसी अजनसी NBFC को नियंतरी तो पड़िये वीक्षन करती है तो RBI 80 का रैट ओप्शन C होगा 60 डाटा बेस्ट कुश्चन है याद रखेगा 81 का A हो जाएगा 25 लाक रुपया 82 का A छेतर निधी छेतर निधी पट्टे परदी का इसमपत्ती 83 का रैट ओप्शन पट्टाधारी 84 का B हो जाएगा 1969 भारती ओद्योगी की वित निगम IFCI की स्थापना कब हुआ था इंपोर्टेंट है 1948 में R IDBI का स्थापना हुआ था 1964 मुद्रा बैंक सुरू में आ जाएगा SIDBI निमलिखीत में से कौन सा मुद्रा बैंक द्वारा दिये जाने वाला योजना नहीं है तो नारी मुद्रा में R का क्या अरत होता है इसका मतलब होता है पुनविर्थ मुद्रा योजना के ताथ रिन की अधिक्तम सीमा क्या है 10 लाक रुपया मुद्रा योजना के ताथ कितना उत्पाद उपलब्द है तो 3 UTI का स्थापना कब हुआ था काफी इंपॉर्टेंट कुश्यान है 1964 निमलिघीत में से किस सहर में Unit of India का मुख्याला इस्तित है मतलब हेड़कॉर्टर मुंबई में जीवन विमा चहतर का रास्टिक करन कब किया गया था तो ये हुआ था सामाने विमा परिशाद का घठन कब किया गया था 1938 को भारतिय निर्यात रीन गारेंटी निगम की स्थापना कॉर्पोरेशन की स्थापना उनेश्व संताबन में हुआ था LIC का केंद्रिय कारियाल है कहां इस्तित है तो ये है मुंबई में अन्ठानवे का राइट ऑप्शन बी होगा G I E C बीमा किस से धानत पर कारी करता है तो उपरोग्त सभी ऑप्शन डी यूरो नेक्स्ट किसका स्टॉक एक्शेंज है ये है उपरोग्त में से किसी का नहीं बहुत कुशन यहां से मैंने आपको करवा दिया है इस ग्रूप में यहां पर टोटल हंड्रेट के आसपस मैंने कंप्लेट करवाया आपको ध्यान से इसको देखिए और टोटल को याद करने का कोसिस किजी टोटल मिला के साथ से आठ गंटा पढ़ोगे एक्जाम के टाप में इतना सफिसेंट है आसा कर रहा हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो इसको अधिक से अधिक शेयर कर दिजे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लिजी और साथ में चैनल पर जो लोग ने जूरे हैं जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा हमारे साथ चैनल पर जूरे रहने के लिए अपना कीमती वक्त देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत अन्यवाद